हेलो मेरी फैमिली, कैसे हो आप? तमाम डिजिटल दुनिया के साथी स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूं। मैं आरडी आज फिर से अनुपात को सीखने के सिलसिले के क्रम में अनुपातों में राशियों को बांटना सीख रहे थे पिछले वीडियो में, और उसका पार्ट टू यानी कुछ थोड़े से डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन और लेकर हाजिर हूं। छोटा सा वीडियो बट आपके लिए बहुत उपयोगी वीडियो होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं आपको फिर से कुछ बंटवारे के और अनुपात के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन जो आपको आगामी एग्जाम्स के अंदर मैथ्स में नंबर दिलाने वाले हैं। दूध और पानी का 25 लीटर का एक मिश्रण है जिसमें दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपात दो है। मिश्रण में कितने लीटर पानी मिलाया जाए ताकि परिणामी मिश्रण में 50% पानी हो जाए? देखिए भाई, वैसे इससे आप समानुपात से भी कर सकते हैं, कई सारी तरकीबें हो सकती हैं, लेकिन एक बेटर अप्रोच क्या रहेगी? प्रश्न क्या कहना चाहता है? प्रश्न कहना चाहता है कि 25 लीटर टोटल एक मिश्रण है आपके पास। इस मिश्रण को आपको दो पार्टों में विभक्त करना है। क्या क्या पार्ट है इसमें? आप कहेंगे सर एक मिल्क है, दूध है, एक वाटर है, पानी है। उसका अनुपात क्या है? तीन अनुपात दो है। अनुपातों का बंटवारा करना हमने सीखा है, कैसे करते हैं। तो ये कुल है, टोटल है 25, तो यहाँ दोनों का टोटल कर लीजिए, तीन प्लस दो करिए तो आप कहेंगे सर पांच अनुपात हो गया, पांच बराबर कितना हो गया 25, तो एक बराबर क्या हो गया पांच, तो दो बराबर कितना हो गया तो आप कहेंगे सर दस, और तीन बराबर कितना हो गया पंद्रह। तो मिल्क इसके अंदर पंद्रह है, ये मुझे पता चल गया, और वाटर इसमें दस है, ये मुझे पता चल गया। दोनों का मुझे पता चल गया कि मिल्क इसमें कितना है और वाटर इसमें कितना है, दोनों का मुझे साफ-साफ पता चल गया है। तो मैं चाहता हूं कि अब इसमें 50% पानी हो जाए। 50% पानी होने का मतलब कि पहले वाला और दूसरे वाला बराबर हो जाए। 50% का मतलब है कि इसका और इसका अनुपात है वो बराबर हो जाए। 50-50 का मतलब हो गया वन इस टू वन हो जाए। वन इस टू वन। अब ये बराबर कैसे हो सकता है उससे सुनिएगा। अब यहां ही खेला है सारा। अब देखिए उसने पानी मिलाने के लिए कहा है कि इसमें क्या मिलाना है, तो आप कहेंगे सर इसमें पानी मिलाना है, और पानी भी कितना मिलाना है कि ये दोनों आपस में क्या हो जाएं, 50-50 हो जाए, इतना आपको पानी मिलाना है।
तो देखिए दूध आपके पास कितना है यहाँ पर, तो दूध मैं कहूंगा कि दूध आपके पास में 15 है तो दूध तो 15 ही रख लीजिए, और ये भी 15 हो जाए तो ये बराबर हो जाएंगे। तो 10 से 15 होने के लिए आपको कितना लीटर पानी मिलाना पड़ेगा, तो आप कहेंगे सर 5 लीटर पानी और हम इसमें मिला दें तो जो 15 और 10 वाला अनुपात था वो अनुपात 15-15 हो जाएगा। दैट मीन्स 50% वाटर हो जाएगा। 50% का मतलब समझते हैं 100 में से 50 ये हो जाएगा तो 50 ये हो जाएगा, तो अनुपातिक मसला बराबर हो जाएगा। कई बार कहे कि पानी डबल हो जाए, कुछ ऐसा कीजिए तो पानी डबल हो जाए, किसी परीक्षा में हो कि पानी डबल हो जाए तो फिर मिल्क आपके पास 15 है तो वाटर कितना हो जाए, 30 हो जाए। तो डबल होने का मतलब आप 10 से कितना मिलाते, 20 लीटर मिलाते। कुछ प्रश्नों में ऐसे भी हो सकता है परीक्षा में, इसमें तो था नहीं तो ऐसा करना नहीं था। तो आसान क्वेश्चन है एक बंटवारे का, और आपको करना क्या था, इस पूरे मिश्रण को 3:2 में बांटना था, फिर एक 15 आता, एक 10 आता, फिर 15 को तो 15 ही रखना था, पानी और मिलाना था जिससे वो 50% हो जाए, यानी दोनों बराबर हो जाए। तो आप कहेंगे सर 15-15 हो जाए तो 10 में 5 और मिला देते तो वाटर 15 हो जाता उसमें। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है और ये भी एक बंटवारे का ही क्वेश्चन है, लेकिन इसमें आपके पास व्यय बचत के कुछ अनुपात दिए हैं, कुछ बढ़ोतरी, फिर एक नया ही अनुपात आपसे पूछा गया है। प्रश्न तो छोटा सा है लेकिन मैंने इसलिए शामिल किया है कि पिछले दिनों एसएससी ने 3-4 तरह की एग्जाम्स में इसी को रिपीट करा सेम संख्या के साथ, तो हो सकता है आगे भी रिपीट करे और इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे तमाम सोशल मीडिया के लिंक हैं, टेलीग्राम लिंक है, जहां बहुत सारी उपयोगी पीडीएफ पड़ी हुई हैं, उनका आप लाभ ले सकते हैं। और बाकी मेरे व्हाट्सअप नंबर है, वहां से आप एसएमएस करके कुछ क्वेश्चन भेज सकते हैं। तो ये क्वेश्चन भी एक स्टूडेंट ने भेजा था जिसने कहा था कि सर ये थोड़ा सा मुझे वहां तंग करा परीक्षा में। अब देखो तंग करने वाली बात कोई नहीं है इसमें, भाषा को आप समझ नहीं पाए ये थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। पहले तो मैं इनकम के बारे में समझाता हूं, आय के बारे में सब जानते होंगे आप कि सर आय होती है वो खर्च प्लस बचत होती है। जी हाँ बिल्कुल होती है खर्च प्लस बचत। लेकिन अब परीक्षा वाले ने आपसे क्या कहा, प्रश्न में था कि एक व्यक्ति ने खर्च और बचत का अनुपात 4 और 3 रखा। जी हाँ 4-3 अनुपात रखा। तो इसका मतलब मैं क्या लेऊंगा कि चार रुपया खर्च करता है तो बचत उसकी तीन रुपया है, यानी फिर वो साला कमाता सात रुपया होगा। सात रुपया कमाता है, चार रुपया खर्च करता है, तीन रुपया बचाता है। ये एक सीक्वेंस बन गई। अब देखिए आगे कह रहा है कि बचत का एक बटा पांच बराबर है। मैंने कई बार ऐसे कहा है, अनुपात का मैं एक पूरा कंप्लीट वीडियो आपके लिए प्लान करूंगा आने वाले दिनों में। यदि आपका प्यार और इसी प्रकार से बना रहा, आप ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करते रहे और जुड़ते रहे, तो मैं यूट्यूब पे आपके लिए फ्री क्लासें अरेंज करूंगा। तो अब देखिए, यदि आपसे आय के एक बटा पांच करना है, आय का एक बटा पांच बढ़ाना है बचत को, तो आय का एक बटा पांच यानी सात का एक बटा पांच करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो आप क्या करें, अनुपातों को इसे देखिए, सात को सत्तर बना लीजिए, इसे तीस बना लीजिए और एक को चालीस बना लीजिए। समझ पाए होंगे मैंने क्या करा, सात चार तीन में यदि मैं एक बटा पांच करने का प्रयास करता तो वो पॉइंटों में आता। तो आप किसी भी अनुपात को तुल्य अनुपात में बदल सकते हैं। जैसे चार तीन है उसको आठ छह लिख सकते हैं, डबल कर सकते हैं, उनके जीरो लगा सकते हैं, दस दस से गुणा कर सकते हैं। तो किसी भी अनुपात को ऐसे बदला जा सकता है। तो आप इसे सत्तर, चालीस और तीस लिख लें। कुछ कहेंगे सर हम इसे सात सौ, चार सौ और तीन सौ भी लिख लें क्या? जी हाँ, सात सौ, चार सौ और तीन सौ भी लिख सकते हैं, लेकिन मेरा काम इतने से ही हो गया। अब आय के एक बटा पांच के बराबर बचत बढ़ी है, तो आय कितनी है मेरे भाई? तो आप कहेंगे सर सत्तर, सत्तर का एक बटा पांच बढ़ेगा तो चौदह पंजे सत्तर, चौदह बढ़ेगी। आय कि, आय में बचत कितनी बढ़ेगी? चौदह, आय का चौदह बढ़ गई, आय का एक बटा पांच यानी सत्तर का एक बटा पांच चौदह हो गया। तो यदि आप तीस में चौदह ऐड करेंगे तो ये आपका आ जाएगा चौवालीस, ये चौदह बढ़ गई। बाकी उसने कहा कि आय समान रहती है, आय तो सत्तर थी तो अभी भी सत्तर ही रहती है, आय वाला मसला बराबर रहता है। प्रश्न ने कहा कि ये आय है वो बराबर रहती है। तो अब आप कहेंगे सर अब तो ये बिल्कुल ही आसान हो गया। क्या आसान हो गया मेरे भाई? तो आसान ये हो गया इसमें कि यदि सत्तर रुपए कोई व्यक्ति कमाता है, उसमें से चौवालीस रुपए बचत करता है, तो फिर खर्च करता होगा छब्बीस रुपया। और बस आपसे पूछा है कि बचत और खर्च का नया अनुपात बता दीजिए। बचत और खर्च यानी खर्च और बचत, पहले खर्च को रखना है तो आप कहेंगे सर खर्च तो यहां पर आया है छब्बीस रुपया और बचत आई है चौवालीस, दोनों का अनुपात करता तो मैं काटता तो ये तेरह बार कटता और ये बाईस बार, तेरह अनुपात बाईस, जो चौथा आपको राइट आंसर दिख रहा है वो कैसे आता वो आप समझ पाए होंगे।
तो ये दोनों ही प्रश्न थोड़े से ठीक ठाक से प्रश्न थे, अच्छे प्रश्न थे और वैसे कोई बड़ी कैलकुलेशन नहीं है, बस थोड़ा सा समझ का खेल है यहाँ पर और वो आप लगाइएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मैं आपके कमेंट वगैरह की ओर ध्यान नहीं देता हूं, तो आप जो भी आपके गिला शिकवा कमेंट हो वो आप कमेंट करते रहें। मैं उन तमाम को देखता हूं जब भी फ्री रहता हूं या साथ-साथ भी देखता रहता हूं। मैं चाहता हूं कि उन पे कोई इतना डिस्ट्रक्शन नहीं हो, इसलिए हम उसे साथ-साथ में देखते नहीं हैं। एक कक्षा के चौवन विद्यार्थी हैं। देखिए ऐसे प्रश्नों तो सदाबहार प्रश्न है मेरे भाई, ऐसे तो सदाबहार हैं। अब टोटल विद्यार्थी कितने हैं तो आप कहेंगे सर चौवन विद्यार्थी हैं एक कक्षा में, लेकिन मेरे भाई बात इसमें असली है चार बटा पांच में। चार बटा पांच में असली बात क्या है वो सुनिए। ऐसी जब भी लाइनें आए पूरी गणित के दरमियान, सुनना मेरी बात को ध्यान से। छात्राओं की संख्या, यहां जो लाइन है कि छात्राओं की संख्या है वो छात्रों की संख्या की चार बटा पांच गुनी है। छात्राएं मतलब गर्ल्स, पर्सन कह रहा है छात्रों की, बॉयज की, का के की से में से इस प्रकार के हो, इतनी गुनी हो तो यहां पर मैं गर्ल्स और बॉयज का ratio डायरेक्ट लगा सकता हूं। देखिए मैं अनुपात कैसे लगाता हूं, इस पे गौर कीजिएगा। बहुत सारे बच्चों को यह अनुपात नहीं लगाना आता, जिनको अनुपात लगाना आता है, बांटना आता है, तो ये चंद सेकंडों का क्वेश्चन था। जहां भी ऐसे आए कि ये ए बी का, ए बी की, उससे उसका, इस प्रकार की, तो वहां एक भिन्न बना के देता है। जैसे ये चार बटा पांच है तो जिसका जिससे होता है वो तो नीचे है। जैसे छात्रों की संख्या की तो छात्र नीचे हैं, यानी छात्र बॉयज को मानेंगे पांच नीचे वाली संख्या और गर्ल्स को मानेंगे चार। ये कम ज्यादा होता तो एक को पांच मानते, दूसरे को चार ज्यादा मानते, कम होता तो दूसरे को चार कम मानते, लेकिन इसमें कम ज्यादा था नहीं। समझ पाए होंगे चार अनुपात पांच क्या, लड़कियां चार अनुपात में है तो लड़के पांच में हैं। अब आपको क्या करना है, नौ अनुपात हो गया तो आप कहेंगे सर नौ बराबर कितना हो गया चौवन। अब तो बांट दीजिए मेरे भाई, नौ छिगी चौवन, खूब बांटा है कल से, पहले वाली वीडियो में भी प्लेलिस्ट विजिट करें आप, रोजाना एक दो वीडियो देखें जरूर, और आप पाएंगे थोड़े दिनों में आपकी मैथ बहुत बेहतरीन हो जाएगी। एक बराबर छह होता हो तो फिर आप कहेंगे कि सर एक बराबर यदि छह होता है तो चार बराबर छह चौका चौबीस और पांच बराबर छह पंजे तीस। छात्रों की संख्या पूछी थी तो बॉयज की संख्या को बक दीजिए तीस, गर्ल्स की पूछता तो मैं चौबीस उत्तर बता रहा होता।
तो इस प्रश्न में आपको चार बटा पांच गुनी वाली लाइन को पढ़ना आता था तो ये प्रश्न आसान बंटवारा था, आप आसानी से उसे बांट सकते थे। मेरे ऑफलाइन स्टूडेंट यदि जुड़े हुए हैं तो वह एक कमेंट जरूर करें कि हम सर ऑफलाइन स्टूडेंट हैं, क्योंकि ऑफलाइन स्टूडेंट्स को तो इन चीजों को बहुत डिटेल में समझाया जाता है। और आप भी कहीं ऑफलाइन जुड़ना चाहते हैं मेरे से और आसपास ही रहते हैं तो ज्यादा जरूरी है वहां आप जुड़कर मैथ्स को बहुत कम फीस में बेहतर बना सकते हैं। कमेंट जरूर करें जितने भी ऑफलाइन स्टूडेंट्स मुझसे ऑनलाइन भी जुड़ते हैं, क्योंकि उनकी प्रैक्टिस यहाँ और बेहतरीन होती है। आप देखिए ये प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा है, इसमें क्या खेला है। सबसे बड़ा खेला, जितना धन धन बी और सी को मिलाकर मिलता है उसका दो बटा नौ हिस्सा, ये वाला दो बटा नौ को जिसे पढ़ना आता है ना, देखिए परीक्षा वाला कह रहा है कि बी प्लस सी का, बी प्लस सी का दो बटा नौ ए को मिला। ये लाइन जिसको पढ़नी आती है ना, वो इस इस प्रश्न को बहुत इजी तरीके से कर देगा। मैंने अभी कहा था कि किसका किससे कहां से, तो बी प्लस सी से दो बटा नौ हो रहा है, बी प्लस सी का दो बटा नौ मिला है ए को, यानी बी प्लस सी को क्या मानेंगे, तो आप कहेंगे सर बी प्लस सी को हम नीचे वाला मानेंगे नौ और ए को मानेंगे ऊपर वाला दो, नौ अनुपात दो इनका अनुपात हो गया। ऐसी लाइनों को पढ़ना आता है तो आप चंद सेकंडों में ऐसे प्रश्न का जवाब लगा सकते हैं। अब तो कुछ बचा नहीं है प्रश्न में, बंटवारा बचा है। नौ और दो कितना होता है ग्यारह, ग्यारह के बराबर क्वेश्चन में कितना दे रखा है सात सौ सत्तर टोटल राशि है, ग्यारह बराबर सात सौ सत्तर, एक बराबर ग्यारह सात सतहत्तर, एक बराबर सत्तर हो गया, तो फिर दो बराबर सत्तर दुआ एक सौ चालीस हो गया। आंसर मेरा ए ऑप्शन आ जाता, जो मैं बंटवारे में सीख चुका हूं। आसान वाली चीजें हैं, बिल्कुल आसानी से आप इसे कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट वाला प्रश्न कुछ उसी प्रकार का है, उसी अंदाज का है। इसमें भी दो सौ बावन रुपए को एबीसी में बांटा जाना है। अब कैसे बांटना है दो सौ बावन रुपए को एबीसी में, उस थोड़े से बात को समझिए। ए का हिस्सा है वो बी और सी के हिस्से का पांच बटा सातवां हिस्सा है, ए और बी का। इस लाइन को मैं अभी पढ़ना बताया, किसका है ये, बी और सी के हिस्से का, बी और सी के हिस्से का यदि वो है तो अभी मैंने अनुपात लगाने बताए थे कि बी प्लस सी का हिस्सा और ए का हिस्सा अलग-अलग अनुपातों में किसका है ये बी प्लस सी का, तो बी प्लस सी का तो नीचे वाले को तो मानूंगा मैं का जिसके साथ लगा हुआ है उसे तो मानूंगा सात और ए को मानूंगा पांच। जी हाँ, आप कहेंगे सर ये हमने लगा लिया। अब देखिए इस लाइन में बी प्लस सी और ए आ गया, तो मैं कहूं सात प्लस पांच कितना, तो आप कहेंगे सर सात प्लस पांच हो गया बारह। ये बारह अनुपात किसके बराबर कर दें, दो सौ बावन के, तो एक अनुपात बारह दुआ चौबीस हो जाएगा और बारह एकम बारह, एक बराबर इक्कीस हो जाएगा। फिर मैं आपसे कहूं कि ए बराबर क्या होगा, तो ए है पांच, तो इक्कीस को मैं पांच से गुणा कर दूंगा, इक्कीस पंजे एक सौ पांच हो जाएगा। तो एक सौ पांच किसको मिलने वाला है, ए को मिलने वाला है। ये ए की राशि है, मुझे ए की राशि उसने पूछी नहीं है, तो फिर ए की हमें नहीं निकालनी थी, फिर किसकी निकालनी थी, सी की निकालनी थी। तो फिर सी डायरेक्ट मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने ए की राशि निकाली है पहले एक सौ पांच। दो सौ बावन में से ए को मिलता है एक सौ पांच। अब देखिए एक लाइन और है मेरे भाई, बी का जो हिस्सा है वो ए और सी के हिस्सों के योग का पांच बटा नौ है। अब देखिए नया अनुपात है ए प्लस सी साथ में बी, किसका, ए प्लस सी का, तो ए प्लस सी का जिसका होता है वो नीचे वाला होता है, तो ये नौ लगा देंगे और ऊपर क्या लगा देंगे पांच। अब आप कहेंगे सर नौ और पांच चौदह होगा, ये भी तीनों का मामला हो गया ए बी और सी का अनुपात। तो जैसे बारह के बराबर दो सौ बावन को किया था, वैसे नौ और पांच चौदह को आप दो सौ बावन के बराबर कर दीजिए। मैं कहूंगा चौदह एकम चौदह, फिर ग्यारह बचेगा, चौदह अंटे एक सौ बारह बचेगा, अट्ठारह बार कटेगा, फिर बी आएगा यहां से पांच बराबर, तो पांच बराबर अट्ठारह पंजे नब्बे आएगा। अब देखिए, अब मैं आपसे क्या कहना चाहता हूं कि जब भी आप तीन सौ बावन को बांट रहे थे तब आपके पास कौन कौन आए, तो वहां से ए आया मेरे पास, ए दो सौ बावन में से एक तो ए को मिल गया, ए को कितना मिला एक सौ पांच, बी को कितना मिला नब्बे, तो अब बचा हुआ किसको मिलेगा, सी को। तो नब्बे को और एक सौ पांच को जोड़िए और दो सौ बावन में से घटा दीजिए। आप कहेंगे सर एक सौ पिचानवे, एक सौ पिचानवे में फिर बावन और सात पांच सत्तावन बच जाएंगे। तो दो सौ बावन में से आप एक सौ पांच और नब्बे यानी एक सौ पिचानवे घटाएंगे तो सत्तावन बच जाएगा। ऐसे बांट सकते हैं। एक और तरीका हो सकता है, वो मैं डिटेल वीडियो जब लाऊंगा, अभी तो मैं कुछ प्रैक्टिस सेशन के क्वेश्चन आपके लिए लाता हूं। तो जब भी हम अनुपात को बिल्कुल बेसिक से शुरुआत से फिर से शुरू करेंगे, और कुछ मैंने प्लेलिस्ट में बता भी रखे हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की ओर। आज मैंने कुछ विशेष बंटवारे के क्वेश्चन लिए हैं, इस वीडियो को ध्यान से एक दो बार देखें, तब आप उसे थोड़ा बेटर समझ पाएंगे।
देखिए यहां क्या है, एक तो आदमी, औरत और बच्चों का अनुपात है, यानी नौ आदमी हैं, चार अनुपात में औरतें हैं और एक अनुपात में बच्चे हैं, वो कार्य कर रहे हैं। एक लाइन तो ये है। दूसरी लाइन है कि मजदूरी का अनुपात मेरे भाई आठ, पांच और तीन है। मजदूरी का उनका अनुपात है वो आठ, पांच और तीन है। अब उससे आगे देखिए, अब यहां उसने क्या कहा है, यदि साठ औरतें इस कार्य स्थल पर कार्य करते हैं, साठ औरतें। अब देखिए ये बंटवारे का काम आ गया भाई। औरतों की संख्या प्रश्न में कितनी, चार है, चार अनुपात है, चार का मान उसने क्या दे दिया साठ। तो आप कहेंगे सर एक का मान, तो मैं कहूंगा पंद्रह। अब मैं कहूं कि यहां पर कुछ तो मैन है, मैन है, कुछ फीमेल है और कुछ बेबी है। तो बेबी कितने हो गए, एक बराबर पंद्रह तो बेबी हो गए। यहाँ बेबी की संख्या, बच्चों की संख्या पंद्रह हो गई, औरतों की संख्या साठ बता रखी है उसने, इस हिसाब से हमने बांटा है उसे, और पंद्रह नाम एक सौ पैंतीस यहाँ पर आदमी हो गए। ये इनका नंबर पूछता तो होता, लेकिन उसने नंबर नहीं पूछा। सुनना मेरी बात को थोड़ी देर के लिए कि ये क्या कहना चाहता है। अब प्रश्न क्या कहना चाहता है कि लोगों को कुल दैनिक मजदूरी, सभी लोगों को, अब इस लाइन को पढ़िए, सभी लोगों को दैनिक मजदूरी अट्ठाईस सौ पचास मिलती है। अब आप कहेंगे सर अट्ठाईस सौ पचास का हम क्या करें, अट्ठाईस सौ पचास को कैसे बांटे, तो ये कुल मजदूरी है, तो मैं कुल मजदूरी कैसे बनाऊंगा, उनकी मजदूरी में अनुपात, यानी आदमियों को आठ रुपया मिलता है और आदमी कितने हैं नौ, तो नौ अंटे कितना हो गया, तो आप कहेंगे सर बेहतर अनुपात हो गया। प्लस फिर औरतों का कुल बनाऊंगा तो पांच चौ कितना हो गया, तो बीस हो गया। फिर मैं तीन एकम तीन हो गया। यहाँ पर मजदूरी किसकी, बच्चों की मजदूरी तीन को एक से गुणा कर दो, औरतों की कुल मजदूरी चार को पांच से गुणा कर दो और आदमियों की नौ अंटे बहत्तर, बानवे और तीन कितना हो गया, पिचानवे अनुपात बराबर अट्ठाईस सौ पचास हो गया। पांच से काट दीजिए, आप कहेंगे सर गुन्नी पा पिचानवे होता है, पचम पच्चीस होता है, सात पंजे पैंतीस, फिर उन्नीस से काटेंगे उन्नीस तीस सत्तावन, एक बराबर कितना आ गया तीस, एक बराबर तीस आ गया। अब जब एक बराबर तीस आ गया तो फिर मुझे बच्चों की दैनिक मजदूरी चाहिए। तो अब पहले तो आप मुझे बताइए बच्चों को मजदूरी कितनी मिलती है, तो आप कहेंगे सर तीन मजदूरी मिलती है। तो मजदूरी तीस के हिसाब से तीन बराबर क्या हो जाएगा नब्बे, नब्बे रुपए बच्चों को कुल मजदूरी मिलती है। बच्चों को मजदूरी नब्बे रुपए कुल मिलती है और बच्चे कितने हैं पंद्रह, तो आप कहेंगे सर एक बच्चे को पंद्रह छिगी नब्बे, पंद्रह का भाग लगाएंगे, एक बच्चे के हिस्से में छह छह रुपए यहां पर आ रहे थे। तो भी प्रश्न ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, बस उसे थोड़ा सा घुमा के दिया गया था कि आदमी, औरत और बच्चे नौ, चार और एक के अनुपात में कार्य करते हैं, उनकी मजदूरी में आठ, पांच और तीन का अनुपात है। तो पहले उस साठ को बांटते हम, साठ से बांटते तो आदमी, औरत और बच्चों की संख्या आती। इधर टोटल मजदूरी अट्ठाईस सौ पचास थी, तो टोटल मजदूरी मैंने अनुपात में कैसे बनाई, आठ को नौ से गुना करा, नौ अंटे बहत्तर, चार को पांच चौक बीस और तीन एकम तीन, तो बहत्तर बीस और तीन को जोड़ा तो पिचानवे और फिर काटा एक बराबर तीस तो तीन बराबर नब्बे। बच्चों को टोटल मिलता है नब्बे रुपया, पंद्रह बच्चों को मिलता है। तो प्रत्येक बच्चे की, एक बच्चे की दैनिक मजदूरी नब्बे बटा पंद्रह छह रुपया आती। चलिए फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये भी देखिए उसी प्रकार की लाइन को पढ़ने वाला बात है। इसमें भी कुछ अनुपातिक तरीके से पढ़ते तो ये प्रश्न बहुत इजी हो जाता और आंसर आ जाता आपका अड़सठ बहुत आराम से। लेकिन ये आता कैसे वो देखिए। छह पेन और तीन पेंसिलों का मूल्य चौरासी है, यानी मेरे पास छह पेन है। पेन को मैं क्या मानता हूं, एक्स मानता हूं और पेंसिल को मैं वाई मानता हूं, एक्स और वाई, यानी एक पेंसिल का मूल्य एक्स है तो छह पेनों का छह एक्स प्लस तीन वाई होगा। ऐसे मुझे बनाने की कतई आवश्यकता नहीं थी, बस थोड़ी देर के लिए देखिएगा, मैं सिर्फ समझाना चाहता हूं। फिर आपको समझना क्या था, अनुपातिक दृष्टि से समझना था आपको, तो और कुछ करना नहीं था। यहां पर एक लाइन दे रखी है उसने, क्या दे रखा है, यदि एक पेन का मूल्य है वो मूल्य का एक तिहाई पेंसिल के मूल्य के बराबर है। चलिए इस बात को, पेन का मूल्य मतलब x, x का एक तिहाई है वो बराबर है किसके, y के। तो इसका मतलब x का अनुपात कितना हो गया, तीन। तो मैं कहूं x अनुपात y कीजिए तो आप कहेंगे तीन अनुपात एक, यानी पेन का मूल्य तीन रुपया है तो पेंसिल का मूल्य एक रुपया है, ये कहना चाहता है। बस अब चौरासी का बंटवारा कर दीजिए मेरे भाई। अब आप कहेंगे सर x की जगह तीन पुट करेंगे तो ये तो छह तिया अट्ठारह रुपया, अट्ठारह अनुपात हो जाएगा और यहाँ एक करूंगा तो ये तीन हो जाएगा। अट्ठारह और तीन कितना हो जाएगा, इक्कीस, इक्कीस बराबर कितना होगा, चौरासी, तो एक बराबर क्या होगा, चार, एक बराबर चार होगा। तो जैसे ही एक बराबर चार हुआ तो मैं ये कहता कि पेंसिल आती है वो चार रुपए की आती है और तीन बराबर बारह हो जाता, बारह रुपए का एक पेन आता है, बारह रुपए का एक पेन आता है और एक अनुपात मतलब चार रुपए की एक पेंसिल आती है। अब तो खत्म हो गया।
यदि बारह रुपए का एक पेन आता है तो पेन की कीमत बारह करूंगा तो ये चार तिया बारह, बारह चौक अड़तालीस रुपया हो जाएगा। पांच पेंसिलों की कीमत चार के भाव से बीस हो जाएगी, तो यहाँ अड़तालीस प्लस बीस मेरा कितना हो जाता, अड़सठ हो जाता। तो ऐसे डायरेक्ट इन चीजों को ऐसे मुख जबानी बांटे। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो ऐसे डायरेक्ट यहाँ पढ़ते हुए ही बांट दें। देखिए ये सारे तामझाम मैंने अनुपात सिखाने के लिए और उनके बंटवारे अलग-अलग करने के लिए लगाए। यदि एग्जाम में आप होते तो ऐसे कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। ये जो कुछ चीजें लिख के करी हैं उनको डायरेक्ट आप करें। डायरेक्ट कैसे करें, क्योंकि परीक्षा वाला आपसे ये लाइन दे रखा है, कौन सी लाइन आपको सबसे पहले टारगेट करनी थी, वो आपको करनी थी ये वाली कि एक पेन का मूल्य एक पेंसिल के एक तिहाई के बराबर है। अभी मैंने बताया कि एक तिहाई किसे कहते हैं। अब ये किसका है, पेन का एक तिहाई है, तो पेन को कितने का मानिए, तीन का, और पेंसिल को कितने का मानिए, एक का। तो आप कहेंगे सर पेन को तीन का मानेंगे तो छह तिया अट्ठारह होगा, पेंसिल को एक छह कम छह अट्ठारह और तीन कितना, इक्कीस बराबर चौरासी। ऐसे डायरेक्ट लिखते तो एक बराबर क्या होता, चार, तो एक बराबर चार मतलब पेंसिल का मूल्य चार रुपया आ गया एक पेंसिल का, और तीन का मतलब कितना आ गया, बारह रुपया आ गया। अब कह रहा है कि चार पेन, तो चार पेन का मतलब बारह चौक अड़तालीस और पांच पेंसिल मतलब पांच चौक बीस, अड़तालीस और बीस कितना हो जाता, अड़सठ हो जाता। चलो छोटी बात है, एक और क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूं। अंतिम प्रश्न है ये आज का, और इसे भी देखिए अनुपात में इस चौदह को बांटना है। दिया क्या है पहले तो उसका डिस्कस कीजिए आप कि दिया क्या है। ए बी और सी का टोटल चौदह दिया है और ऊपर अनुपात ए बी सी का नहीं दिया है। ए प्लस बी का अनुपात कितना है, छह है, सी प्लस ए का अनुपात आठ है और बी प्लस सी का सात है। तो अब आपसे मैं ये कहूं कि ए प्लस बी को यदि सात अनुपात में बांटा गया है और बी प्लस सी का अनुपातिक मान वो छह में बांटा गया है, बी प्लस सी का अनुपात सात है और सी प्लस ए का जो अनुपात है वो आठ है, तो यदि मैं इन तीनों को जोड़ूं तो आप कहेंगे कि सात और छह तेरह और आठ कितना हो जाएगा, इक्कीस। इक्कीस इधर क्या हो जाएगा, इन सभी के डबल के बराबर हो जाएगा। डबल किस किस का, ए का डबल, बी का डबल और सी का। जब मैं इनको जोड़ूंगा सभी को तो ए दो बार इसमें काउंट हो गया, सी दो बार और बी भी दो बार। अब आप ये कहेंगे कि सर ये दो दो बार काउंट हो गए, तो ये जो इक्कीस अनुपात आया है, ये इक्कीस है वो अनुपातिक वैल्यू है। तो आप कहेंगे सर इक्कीस के बराबर अब एबीसी की वैल्यू चौदह है तो चौदह का डबल कर दीजिए। चौदह का डबल क्या रखेंगे, अट्ठाईस रख देंगे। जब भी ऐसा हो तो इन ऊपर वालों को जोड़िए, इन अनुपातों को, अनुपातों का योग आएगा इक्कीस और नीचे एबीसी की वैल्यू का डबल करके इसके सामने रख दें। तो आप कहेंगे सर इक्कीस बराबर अट्ठाईस हो तो सात से काट दीजिए, तीन बराबर होगा चार, तीन बराबर चार होगा तो मैं कहूं कि a प्लस बी का मान क्या होगा, तो a प्लस बी का मान छह है, तो तीन बराबर चार हो तो छह बराबर आठ हो जाएगा। इसका एग्जैक्ट डबल कर दे। मैंने a b का मान क्यों निकाला है, क्योंकि मेरे पास a b और c का मान कितना दे रखा है, चौदह। अब चौदह में से मेरे पास में a प्लस बी का मान दिख गया कि a प्लस बी को आठ कहते हैं, चौदह में से ये आठ है, तो मेरे भाई आठ में क्या जोड़ें कि चौदह बन जाए, तो आप कहेंगे सर छह जोड़ दीजिए, तो c का मान यहां से क्या आ जाता, छह आ जाता। ऐसे में क्या करना है, ये जो नीचे चौदह दे रखा है उन सभी को जोड़ के इस चौदह का डबल उसके बराबर रख देना है। डबल क्यों करा वो समझ गए होंगे, क्योंकि ये एबीसी का डबल का अनुपात है, तो एबीसी का योग चौदह है तो एबीसी का डबल हो जाएगा अट्ठाईस, तो मैं इक्कीस को अट्ठाईस के बराबर करता। फिर वो छह की वैल्यू मैं कैलकुलेट करता, तीन बराबर चार आता तो छह बराबर आठ, तो ए बी ए प्लस बी का मान होता आठ, तो एबीसी का मान चौदह दे रखा है प्रश्न में, तो वो छह हो जाता। तो ये कुछ बंटवारे के प्रश्न थे। आज एक छोटा वीडियो ही आपके लिए होने वाला था ये, और इसलिए जल्दी इसको समाप्त करेंगे अपन, और मिलते हैं कल एक और वीडियो में। कोशिश कर रहा हूं कि मैं आपके लिए रोजाना एक वीडियो लेके आऊं, बस आप मेरे साथ जुड़े रहें और अपना प्यार दिखाते रहें। लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर ही लेते हैं, शेयर कर सकते हैं इनको या फिर खुद देख सकते हैं। पूरा वीडियो को देखें जिससे आपको पूरा लाभ मिल सके, और लगातार आप वीडियो देखें सुबह शाम एक दो, और भी सारे प्लेलिस्ट में वीडियो हैं मैथ्स रीजनिंग के, उन्हें आप देख सकते हैं और आनंद उठा सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। कल फिर मुलाकात होगी, तब तक आप खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।